EduSeeker में आप सभी का स्वागत है। अगर पावर की मैं ट्रेडिशनल सेंस में बात करूँ तो पावर की पहले ये डेफिनेशन होती थी कि अगर ए बी से वो काम करवा ले जो बी अदरवाइज ना करता, तो इसका मतलब ये है कि ए ने अपनी पावर का इस्तेमाल करते हुए बी से वो काम निकलवा लिया, ए ने बी पर अपनी पावर को एक्सरसाइज किया। लेकिन Foucault कहते हैं कि ये जो ट्रेडिशनल डेफिनेशन है पावर की, मॉडर्न वर्ल्ड में काम नहीं करती है। मॉडर्न वर्ल्ड में पावर के मीनिंग चेंज हो रखे हैं और हमें उसको समझने के लिए सबसे पहले ये समझना होगा कि Foucault ने पावर के तीन कन्वेंशनल मोड बताए हैं और इन तीनों कन्वेंशनल मॉडल को Foucault ने एक एक करके क्रिटिसाइज भी किया है। ये तीन कन्वेंशनल मॉडल है, सोवरेनिटी मॉडल, कमोडिटी मॉडल और रिप्रेसिव मॉडल। हम सबसे पहले समझते हैं कि सोवरेनिटी मॉडल क्या है। ये मॉडल ये सजेस्ट करता है कि कौन किस पे शासन करता है या फिर हमें ये बताता है कि कौन किसको क्या करता है। इसका मतलब ये है कि पावर किसी सॉवरेन इंडिविजुअल्स के पास या किसी इंस्टीट्यूशन के पास होती है जो दूसरे इंडिविजुअल या इंस्टीट्यूशन से काम निकलवाने के लिए उन पे एक्सरसाइज की जाती है। इस मॉडल में पावर को इक्वेट किया जाता है किसी पर रूल करना यानी किसी पर शासन करना, और इसमें लॉ को बनाने से लेकर लॉ को इम्प्लीमेंट करने तक जो भी एक्सरसाइज किया जाता है वो बेसिकली पावर एक्सरसाइज की जाती है। तो ये सोवरेनिटी मॉडल हमें बताता है। लेकिन Foucault ये कहते हैं कि सोवरेन पावर आज मॉडर्न टाइम्स में इतनी मैटर नहीं करती है। सोवरेन पावर की अगर इस डेफिनेशन को हम देखें तो एक्चुअली जो पावर का फेस है उसको कभी हम समझ ही नहीं सकेंगे। तो सेकंड जो मॉडल इसमें कमोडिटी मॉडल आता है उसमें Foucault हमें ये बताते हैं कि कमोडिटी मॉडल में पावर जो है, जैसे कोई हम गुड्स और सर्विसेज को ट्रांसफ़र कर रहे हैं, मटीरियली ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसका मतलब ये है कि कोई अगर एक किंग दूसरे किंग को पावर अपनी दे देता है तो इसका मतलब उसने पावर को ट्रांसफ़र कर लिया। सिमिलरली ऐसे ही कभी-कभी पावर किंग से लोगों को भी दी जाती थी। लेकिन पावर का ये जो ट्रांसफरेबल मोड है कि एक से दूसरे को देना, ये गलत मानते हैं। Foucault कहते हैं पावर कभी ट्रांसफ़र नहीं हो सकती क्योंकि पावर कोई होल्ड नहीं कर रहा है, रैदर पावर सभी लोगों को मिलाकर, सब्जेक्ट्स को मिलाकर ही पावर बनती है। उनमें जो एक रिलेशन कायम होता है वार्तालाप से, डिस्कोर्स से, उनके मिलने मिलाने से, तो पावर एक्सरसाइज की जाती है। ये किस तरह से एक्सरसाइज की जाती है इसको आगे चल के हमने वो भी समझना है। उससे पहले हम ये समझेंगे कि जो थर्ड मॉडल है, रिप्रेसिव मॉडल, जो मोस्ट कॉमन मॉडल है पावर का माना जाता है, Foucault उसको भी क्रिटिसाइज कहते हैं। अपनी बुक हिस्ट्री ऑफ सेक्सुअलिटी में Foucault ये बताते हैं कि पावर को ज़्यादातर आइडेंटिफाई किया गया है रिप्रेशन फॉर्म के साथ, या किसी पर रिस्ट्रिक्शन लगाना या किसी पर दबाव लगाना या कोई मना करे उसे मारना और धमका कर उससे वो काम लेना। अभी तक पावर की ये जो फॉर्म है हम विजिबली पब्लिकली देखते आ रहे हैं, रिप्रेसिव रही है। और Foucault कहते हैं जो रिप्रेसिव नेचर है पावर का, इसमें एक ही एम होता है कि लोगों की डिज़ायर को किसी तरह से कंटेन करना या उन्हें कंट्रोल करना।
जहाँ जब अराजकता की सिचुएशन आती है, लॉलेसनेस की कंडीशन आती है, उसको किसी तरह से संभालना, तब ये रिप्रेसिव पावर को एक्सरसाइज किया जाता है। लेकिन फूको के अकॉर्डिंगली पावर रिप्रेसिव नहीं होती है, पावर रैदर प्रोडक्टिव होती है। यानी पावर हमेशा नेगेटिव नहीं होती, पावर एक पॉजिटिव रोल भी प्ले करती है। तो पावर कई तरह के सब्जेक्ट्स, मीनिंग या सोशल ऑर्डर क्रिएट करती है, यानी कुछ इस तरह का ऑर्डर क्रिएट करती है, इस तरह के डिस्कोर्सेस क्रिएट करती है जिसकी वजह से लोग उसको अपने आप ही फॉलो करते हैं। इस तरह की पावर को फूको बायो पावर भी कहते हैं। बायो पावर वो पावर है जो लोगों की लाइफ को रेगुलेट कर रहा है, बिना उन्हें धमकाए हुए, डराए हुए लोग जो है अपनी लाइफ को खुद ही रेगुलेट कर रहे हैं। उन्हें इंस्ट्रक्ट नहीं करना पड़ता, उन्हें गाइड नहीं करना पड़ता, उन्हें डायरेक्ट नहीं करना पड़ता। तो रिप्रेसिव मॉडल से हटकर फूको अपना आइडिया देते हैं पावर का कि पावर एक्चुअल में फिर है क्या। पावर कहते हैं वो चीज़ है जो लोगों के बिहेवियर को कंट्रोल करे या उनको रेगुलेट करे, ठीक है, यही है पावर। और ये पावर जो है किसी एक सिंगल सोर्स से नहीं आती, ना ये किसी स्टेट के पास है, ना किसी एक सिंगल इंस्टीट्यूशन के पास या किसी इंडिविजुअल के पास नहीं है। पावर को वे ऐसे कंसेप्चुलाइज करते हैं जैसे कैपिलरी होती है, जैसे हमारी शरीर की नसों में खून दौड़ता है, वैसे ही पावर जो है सोसाइटी में चल रही है, हर जगह हमें पावर देखने को मिल सकती है। इसलिए फूको कहते हैं पावर इज़ एवरीवेयर। पावर एक नेटवर्क ऑफ रिलेशनशिप की तरह है जो लोग एक दूसरे को मिलते हैं, कम्युनिकेट करते हैं, डिस्कोर्सेस में इन्वॉल्व होते हैं और कई सारे आइडियाज़ को फॉलो करते हैं, तो हम कह सकते हैं पावर जो है एक्सरसाइज की जा रही है सोसाइटी में। पावर प्रोडक्टिव होती है, आपकी आइडेंटिटी को प्रोड्यूस करते हो, आप क्या हो, आपको क्या करना चाहिए, पावर ये बताती है। और अगर आप उस चीज़ को फॉलो करते हो, आप पावर के सब्जेक्ट बनते हो, यानी आप पावर को फॉलो करना शुरू करते हो। ये सभी चीज़ों को समझने में अभी अगर दिक्कत आ रही है तो इसको कुछ हम Examples के साथ समझेंगे। सबसे पहले फूको कहते हैं कि पावर को किस तरह से एक्सरसाइज किया जाता है, Governmentality के मैकेनिज्म से किया जाता है, यानी गवर्नमेंट या स्टेट इसको कैसे एक्सरसाइज करती है, हमने वो समझना होगा। तो सबसे पहले समझते हैं कि Governmentality का आइडिया क्या है। Governmentality दो वर्ड से बनी है, गवर्नमेंट और रैशनैलिटी से। इसमें फूको कहते हैं कि इसमें जो पॉलिटिकल पावर एक्सरसाइज की जाती है स्टेट के द्वारा या गवर्नमेंट के द्वारा, इसमें जो लोग पार्टिसिपेट करते हैं वो विलिंगली करते हैं, उन्हें फोर्स नहीं करना पड़ता, उन्हें डराना या धमकाना नहीं पड़ता, वो खुद ही पार्टिसिपेट करने लगते हैं गवर्नमेंट के गोल्स के अकॉर्डिंगली। तो ये कैसे होता है, इसको समझाने के लिए फूको Panopticon का मॉडल लेते हैं। Panopticon एक ऐसा प्रिजन मॉडल था जो जेरेमी बेंथम ने डिज़ाइन किया था। इस मॉडल के अकॉर्डिंगली इसको इस तरह से डिज़ाइन किया गया था कि इसमें कुछ सेल्स है और उसके बीच में एक टावर है। उस टावर में एक सिक्योरिटी गार्ड होगा और वो सिक्योरिटी गार्ड सेल में बैठे हर एक प्रिजनर को देख सकता है, लेकिन प्रिजनर उन सिक्योरिटी गार्ड को नहीं दे सकते।
तो जो इनमेट्स है, जो प्रिजनर है, उन्हें लग रहा है कि उनको सिक्योरिटी गार्ड देख रहा है, जबकि सिक्योरिटी गार्ड एक टाइम पर किसी एक ही प्रिजनर को देख सकता है, सब पर नज़र नहीं रख सकता। क्योंकि प्रिजनर सिक्योरिटी गार्ड को नहीं देख सकते, उन्हें लग रहा है कि सिक्योरिटी गार्ड शायद हमें देख रहा होगा, इसलिए वो अपने आप को डिसिप्लिन करते हैं, यानी वो एक अच्छे तरीके से बिहेव करने लगते हैं। तो ये जो पेनॉप्टिकन मॉडल है, फूको कहते हैं अगर कॉन्स्टेंटली हमें कोई देख रहा है, हमारा ध्यान रख रहा है, हमारी निगरानी कर रहा है, तो हम एक पर्टिकुलर वे में बिहेव करने लगते हैं, हम एक डिसिप्लिन्ड वे में बिहेव करने लगते हैं। लेकिन अब सवाल ये बनता है कि ये पेनॉप्टिकन मॉडल रियल लाइफ में काम कैसे करता है, तो उसको भी समझते हैं। फूको कहता है कि गवर्नमेंट एक ऐसा मॉडल निकालती है, एक ऐसा मैकेनिज्म तैयार करती है जिसकी वजह से हम खुद को गवर्न करने लगते हैं। फॉर Example लेते हैं, स्टेट का, गवर्नमेंट का एक ऑब्जेक्टिव है कि सोसाइटी में गुड हेल्थ का आइडिया बना रहे, यानी लोग गुड हेल्थ को किसी तरह से फॉलो करते रहें, हमें भी हेल्थी सिटीज़न और एक हेल्थी और क्लीन एनवायरनमेंट चाहिए। लेकिन स्टेट नहीं चाहती कि उन्हें बार बार हमें इंस्ट्रक्ट करना पड़े, उन्हें मॉरलाइज करना पड़े, जहाँ उन्हें किसी तरह के डराया जाए, धमकाया जाए, ताकि वो हमारी इस हेल्थ की इंस्ट्रक्शंस को किसी तरह से फॉलो करें। बिना इंस्ट्रक्ट किए, बिना डायरेक्ट किए, बिना मॉरलाइज किए, बिना डराए धमकाए, वो चाहते हैं कि ये जो हेल्थ का आइडिया है, गुड हेल्थ का आइडिया, वो खुद ब खुद ही फॉलो करने लगे। किस तरह से करेंगे? सो इंडिविजुअल अगर हेल्थी लाइफ जीना चाहता है, वो अपनी मर्जी से जिम में जाना चाहता है, एक्सरसाइज करना चाहता है, वो हेल्दी दिखना चाहता है, तो उसके लिए ज़रूरी है हेल्थ के रिगार्डिंग कुछ ऐसे नॉर्म्स क्रिएट किए जाए कि हेल्थ को इंडिविजुअल खुद ही फॉलो करने लगे। इस तरह से हेल्थ को एडवर्टाइज़ किया जाता है जैसे हमें कोई गुड्स एंड सर्विसेज बेची जा रही हो। इस तरह से हम उसकी ओर खींचे चले जाते हैं कि हम खुद ही गुड हेल्थ के आइडिया को फॉलो करने लगते हैं। तो इसका मतलब ये है कि अब अगर हेल्थ के प्रिंसिपल्स को, हेल्थ के नॉर्म्स को हम अपनी डेली लाइफ में फॉलो करने लगे हैं, तो एक तरह से हमारा ये पर्सनल ऑब्जेक्टिव है कि हम हेल्दी रहें। लेकिन ये पर्सनल ऑब्जेक्टिव स्टेट के जो पॉलिटिकल गोल है कि सोसाइटी एक हेल्थी सोसाइटी बने, उसके साथ मिल रहे हैं। अब हमें स्टेट के किसी इंस्ट्रक्शन को फॉलो करने की ज़रूरत नहीं है, स्टेट को एक्टिवली हमें बताने की ज़रूरत नहीं है कि गुड हेल्थ कितनी ज़रूरी है। एडवर्टाइजमेंट के थ्रू ऐसा प्रचार करके या स्कूल के सिलेबस के या यूनिवर्सिटी के सिलेबस के थ्रू ही हमें ये बात हमारे दिमाग में डाल दी जाती है कि गुड हेल्थ कितनी ज़रूरी है। सो, इस तरह करने से स्टेट को आपको किसी तरह का थ्रेट भी नहीं देना पड़ेगा, आपको धमकाना भी नहीं पड़ेगा, आप गुड हेल्थ को अपने आप ही फॉलो करने लगेंगे। क्योंकि आपको लगने लगेगा कि अगर हम गुड हेल्थ के नॉर्म्स को फॉलो नहीं करेंगे, जो सोसाइटी हमें देख रही है, हमें शेमिंग करेगी, बॉडी शेमिंग करेगी, हमें सोसाइटी में एक वैल्यू या अच्छा स्टेटस नहीं मिलेगा। तो इसी तरह से मॉडर्न टाइम में पावर को एक्सरसाइज किया जा रहा है, जिसकी वजह से हम अपने आप को ही गवर्न करने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो उम्मीद करता हूं आपको फूको का पावर का आइडिया यहां पर समझ आया होगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप ऐसी और कंसेप्चुअल वीडियो चाहते तो आप ज्वाइन बटन पर क्लिक करके एडवांस membership ले सकते हैं। मैं अपने एडवांस मेंबर के लिए ऐसी कंसेप्चुअल वीडियोस तैयार करता रहता हूँ। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.